आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हैदराबादी स्टाइल में chicken dum biryani की रेसिपी। तो ये देखिए biryani कितनी परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। आप भी अगर इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को पूरा देखें। इस तरह से अगर आप biryani बनाएंगे तो आपकी biryani भी बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगी। ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी लगती है। तो चलिए मैं इस रेसिपी को बनाना शुरू करती हूँ। चिकन मैंने लिया है डेढ़ के जी, इसे धोकर मैंने इसका पानी छान लिया है। इसमें मैं डाल देती हूँ आधा नींबू का रस। साथ ही मैं इसमें डालूंगी दही। तो दही मैंने डाला है बड़े चम्मच से पाँच से छः चम्मच। प्याज को मैंने फ्राई कर लिया था, उसे मैं इसमें डाल देती हूँ। प्याज थोड़ा ज़्यादा डालूंगी क्योंकि चिकन में फ्राई प्याज डालने से चिकन का कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब मैं इसमें डाल दूंगी कटी हुई धनिया की पत्ती। साथ ही मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च, इसे मैंने दो पीस में काट लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी एक बड़े चम्मच से कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। साथ ही मैं डालूंगी दो बड़े चम्मच ज़ीरा का पाउडर। अब मैं इसमें डालूंगी एक छोटा चम्मच biryani मसाला पाउडर। टेस्ट के हिसाब से मैं इसमें डाल दूंगी नमक। साथ ही मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच शाही ज़ीरा। प्याज का पेस्ट मैं इसमें डालूंगी तीन बड़े चम्मच। लहसुन का पेस्ट मैं इसमें डालूंगी तीन बड़े चम्मच। अदरक का पेस्ट भी मैंने इसमें डाला है दो बड़े चम्मच। धनिया पाउडर डालूंगी मैं बड़े चम्मच से दो चम्मच और सभी को मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसे एक से डेढ़ घंटा तक फ्रिज में रख दूंगी। तो चिकन में मसालों को मैंने मिक्स कर लिया है, इसे मैं रख देती हूँ। biryani में डालने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आलू, बड़े साइज़ के आलू लिए, इसे मैंने दो पीस में काट लिया है। इसमें मैं डाल देती हूँ लहसुन का पेस्ट, अदरक का पेस्ट, नमक, साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी पानी। थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी फूड कलर, आलू में इसका रंग बहुत अच्छा आएगा। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसे बॉईल होने के लिए रख दूंगी। चावल मैंने यहाँ पे लिया है एक के जी, इसे मैं तीन से चार पानी से धो लूँगी और इसे आधे घंटे तक भिगो कर रख दूंगी। biryani में डालने के लिए मैंने यहाँ पे गरम मसाला लिया है, इसका मैं पाउडर बनाऊंगी। तो ये खड़े गरम मसाले हैं जिसमें मैंने लिया है बड़ी इलायची, छोटी इलायची, शाही ज़ीरा, काली मिर्च, सफ़ेद मिर्च, दालचीनी, सूखा अदरक और जायफल का टुकड़ा। तो इसे मैं फ्राई पैन में डालकर रोस्ट कर लूँगी।
तो इसे मैं ज़्यादा रोस्ट नहीं करूँगी, हल्का ही गरम करूँगी और इसका मैं पाउडर बना लूँगी। तो ये देखिए, गरम मसाला का पाउडर बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। अब मैं चावल को बना लूँगी। तो पानी बॉयल हो चुका है, इसमें मैं डाल देती हूँ कुछ खड़े गरम मसाले और तेज़पत्ता। चावल को मैंने भिगो कर रख दिया था आधा घंटा, इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है हरी मिर्च, धनिया की पत्ती और नींबू, इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। सभी को चला लूँगी। अब मैं इसमें डाल दूँगी रिफाइन ऑयल दो चम्मच। चावल जो है एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी टेस्ट के हिसाब से नमक। चला लूँगी। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो छोटे चम्मच चीनी। चीनी डालने से चावल जो है वो टूटते नहीं हैं और एक दूसरे में चिपकते भी नहीं हैं। जिस बर्तन में मैं biryani बनाऊंगी उसमें मैंने डाल दिया है तेल, रिफाइंड ऑयल है। अब मैं इसमें डाल दूंगी कुछ खड़े गरम मसाले, तेज़पत्ता और एक डेढ़ घंटा हो चुका है चिकन को मैरिनेट किए हुए, इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। तो इसे मैं ज़्यादा देर नहीं पकाऊंगी, दो से तीन मिनट में इसे हाई फ्लेम पे पका लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी चावल। चावल डालकर मैं इसे दम पे लगा दूंगी। तो चावल को भी मैंने ज़्यादा नहीं पकाया है, एट्टी परसेंट ही मैंने चावल को पकाया है, उसे मैं इसमें डाल देती हूँ। तो एक जाली से मैंने चावल को छान कर इसमें डाल दिया है और अच्छे से फैला लूँगी चावल को बर्तन में। अब मैं ऊपर से डाल देती हूँ आलू। आलू को भी मैंने ज़्यादा नहीं पकाया है, सिर्फ एट्टी परसेंट ही इसे पकाया है। तो आलू को मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी पीसे हुए गरम मसाले, जो पाउडर मैंने तैयार किया था। अब मैं इसमें डालूंगी फ्राई प्याज, साथ ही मैं डालूंगी हरी मिर्च, इसे मैंने दो पीस में काट लिया है। धनिया की पत्ती डाल देती हूँ और जो चावल बचे हुए हैं उसे भी मैं डाल देती हूँ। तो सारे चावल को मैंने इसमें डाल दिया है और चावल को अच्छे से बर्तन में मैं फैला लूँगी। अब मैं इसमें डाल देती हूँ बचे हुए प्याज, हरी मिर्च, धनिया की पत्ती, गरम मसाला पाउडर। एक बाउल में मैंने फूड कलर को दूध के साथ घोल लिया है, इसे मैं डाल देती हूँ। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी रिफाइंड ऑयल ऊपर से।
तो रिफाइंड ऑयल को मैंने डाल दिया है और ढक्कन के साइड में मैंने आटे को लगा दिया है और बर्तन के ऊपर मैंने इसे अच्छे से चिपका कर दम के लिए 30 से 35 मिनट तक छोड़ दिया था। तो biryani बनकर तैयार हो चुकी है। ये biryani बहुत ही परफेक्ट बनी है, देखने में भी अच्छी लग रही है, कलर बहुत अच्छा आया है। चिकन बहुत अच्छे से पक चुका है, एक भी दाना टूटा नहीं है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। ये देखिए biryani के जो सारे दाने हैं चावल के, बहुत ही अच्छे से परफेक्ट बनकर तैयार हुए हैं। आप भी इस तरह से एक बार biryani बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें।